नमस्कार, truth of astro life YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करेंगे west facing house यानी पश्चिम मुखी मकान। पश्चिम मुखी मकान किसे कहते हैं, पश्चिम मुखी मकान की क्या विशेषताएं हैं और पश्चिम मुखी मकान के द्वार में वास्तु दोष होने से क्या उपाय वास्तुशास्त्र में बताए गए हैं, इन सब के ऊपर आज के वीडियो में चर्चा करेंगे। इससे पूर्व पूर्वमुखी मकान और दक्षिण मुखी मकान के ऊपर भी वीडियो बना हुआ है, जो आप आई बटन या प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। सर्वप्रथम पश्चिम मुखी मकान किसे कहते हैं? घर से बाहर निकलते समय आपका फेस पश्चिम दिशा की ओर हो और घर के अंदर प्रवेश करते समय आपका फेस पूर्व दिशा की ओर हो तो ऐसे मकान को पश्चिम मुखी मकान कहते हैं। पश्चिम दिशा में मुख्य द्वार बनाने के लिए वास्तुशास्त्र के नियमों का अवश्य ध्यान रखें। नैऋत्य कोण से वायव्य कोण तक जो जमीन की चौड़ाई हो उसका नौ भाग करके नैऋत्य कोण की ओर दो भाग और वायव्य कोण की ओर से चार भाग छोड़ करके तीन भाग वरुण, पुष्पदंत और सुग्रीव, इन्हीं तीन भागों में मुख्य द्वार बनाए। मुख्य द्वार निर्माण के क्या नियम है, इसके ऊपर वीडियो बना हुआ है जो आपको आई बटन में मिल जाएगा, उस वीडियो को भी आप अवश्य देखें। अब आइए बात करते हैं पश्चिम मुखी मकान के वास्तु दोष के बारे में। मकान की चौड़ाई पूर्व दिशा से ज़्यादा पश्चिम दिशा की ओर हो तो वास्तु दोष उत्पन्न होते हैं। ऐसे मकान को सिंहमुखी मकान कहते हैं। दूसरा, पश्चिम दिशा का कोई भी कोण यानी नैऋत्य कोण या वायव्य कोण पूर्व, ईशान और उत्तर दिशा से ज़्यादा बढ़ा हुआ हो तो भी वास्तु दोष उत्पन्न होते हैं। तीसरा, मुख्य द्वार का निर्माण वास्तु नियमों के अनुसार नहीं हो। चौथा, मुख्य द्वार के सामने कोई वेद हो। ये वास्तु दोष है जिसके दुष्प्रभाव से व्यक्ति आर्थिक और मानसिक रूप से परेशान रहता है। पश्चिम दिशा के स्वामी वरुण और ग्रह स्वामी शनिदेव हैं। इस दिशा में वास्तु दोष होने से शनिदेव का आराधना विशेष शुभ माना गया है। जैसे मुख्य द्वार के ऊपर शनि यंत्र की स्थापना, घर में नित्य सुंदरकांड का पाठ, शनिवार के दिन पीपल वृक्ष में जल देना, द्वार के ऊपर घोड़ा का नाल लगाना, द्वार के ऊपर हनुमान जी का प्रतिमा स्थापित करना।
ऐसे कई उपाय करके आप वास्तु दोष के दुष्प्रभाव को कम कर सकते हैं। वास्तु, ज्योतिष एवं प्रत्येक वर्ष के शुभ मुहूर्त को जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।